आज का सब्जेक्ट मन। <laughs> मन के बारे में सब संत महात्मा बताते आए हैं। मन कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है कि हम जिस तरफ चाहे उसे मोड़ के उससे काम करवा लें। मन त्रिलोकी का मालिक है। जब ये आत्मा सतलोक सचखंड छोड़ के नीचे मंडल बाई मंडल आती है और पार ब्रह्म छोड़ के ब्रह्म में आती है, तो काल वहीं पे मन का साथ गांठ मार देता है और आत्मा मन की गांठ ब्रह्म में ही बन जाती है और वहाँ से ही मन हमारे आत्मा के साथ आता है और आके दो इस पिंड के अंदर दोनों आंखों के बीच में दोनों की बैठक हो जाती है। इसलिए आत्मा और मन ये दोनों आंखों के बीच में ही इनका स्थान है और वहीं जो सतलोक सचखंड से जो शब्द आ रहा है वो भी वहीं तक आके धुनकार दे रहा है। तो कहते हैं कि मन कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, त्रिलोकी का मालिक है। तीनों लोक पे मन का अधिकार है। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर सब मन के बस में हैं। तो कहते हैं कि मन कब बस में आता है। स्वामी जी महाराज ने भी बड़ा अच्छा इशारा दिया है। कोटि जतन से यह मन नहीं माने, धुन सुनकर मन समझाई। कहते हैं लाखों प्रयत्न करो मन को मनाने के, मन नहीं मानता। लेकिन जब गुरु की कृपा से आप भजन सुमरन करके दसवें में पहुंच जाते हैं और वो शब्द प्रकट हो जाता है, तो शब्द की लज्जत पाके मन स्थिर होता है, मन मान जाता है। तो इसलिए सब संतों ने कहा है कि मन को बस में करने का साधन शब्द है और वो शब्द प्रकट होगा ही तो ही मन बस में आएगा। उसके अलावा हम प्राणायाम, अष्टांग योग, जप तप कुछ भी कर लें, लेकिन जब तक ऊपर ऊपर का शब्द प्रकट नहीं होगा मन बस में नहीं आता है। इसीलिए बड़े बड़े ऋषियों मुनियों योगियों को भी मन ने धोखा दिया कि वो मन जो है कि वो ब्रह्म से आया हुआ है और इनकी पहुंच वहाँ तक नहीं हो पाती है, ये निचले स्टेज तक होते हैं, तो मन इन पे हावी होता है। तो इसीलिए मन बहुत ज़बरदस्त ताकत है। तीर्थ व्रत उपवास से मन बस में नहीं आता है। होता है कि मन थोड़ा निर्मल हो जाए, लेकिन मन को अगर अपने बस में करना है तो सुर शब्द का अभ्यास एक ही साधन है जो संत वो तरीका अपनाए हैं। जब तक कामिल मुर्शिद पूरा गुरु नहीं मिल जाता है और वो सुरत शब्द का अभ्यास नहीं देता है, उसके बताए हुए दायरे पे चल के हम अढ़ाई तीन घंटे की बैठक नहीं बनाते हैं, तब तक मन को बस में करना बड़ा मुश्किल होता है। इसीलिए तो संतों ने सुमरन और ध्यान का तरीका दिया है, मन को समझाने के लिए ही सत्संग दिया है। सत्संग क्या है? मन को समझाने का एक तरीका है। मन को समझा बुझा के दुनिया की तरफ से मोड़ के भक्ति की तरफ लाना, और मन को दुनिया से हटाने के लिए सुमरन बहुत बड़ा ताकत है। तो वो मन दुनिया के सुमरन से जुड़ा होता है, उस मन को अगर नाम के सुमरन से जोड़ दें तो जैसे जैसे नाम से जुड़ेगा मन निर्मल होएगा, और मन जैसे जैसे निर्मल होएगा उसमें शांति आएगी, और जैसे जैसे मन मलिन होता है वैसे वैसे चंचल होते जाता है। तो दुनिया का चिंता करके मन चंचल होता है और नाम का सुमरन करके मन स्थिर होता है, निर्मल होता है। तो इसीलिए संतों ने नाम का सुमरन बताया है, सदगुरु का ध्यान, क्योंकि किसी मन चीज़ को, मन को स्थिर करने के लिए ध्यान की भी उतनी ज़रूरत है, क्योंकि जिस चीज़ का हम सुमरन करते हैं उसका रूप भी हमारे चित्ररूपी कैमरे में आ जाता है। वैसे दुनिया का सुमरन करते हैं तो दुनिया का रूप आ जाता है, और नाम का सुमरन करते हैं तो गुरु का स्वरूप का ध्यान कराया जाता है। तो इसलिए दोनों चीज़ें ज़रूरी होती हैं, गुरु के स्वरूप का ध्यान और नाम का सुमरन। यही एक साधन है मन को निर्मल करने का, पवित्र करने का। मन जैसे जैसे निर्मल होते जाता है आप में परिवर्तन आता है, हमारे अंदर शांति आती है, हमारे अंदर दीनता नम्रता आता है, शील संतोष क्षमा पैदा होता है, और मन चंचल होता है तो राग द्वेष कपट और वहाँ पे दूसरे अवगुण हमारे अंदर ज़्यादातर प्रकट होते हैं। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि सुमरन और नाम सुमरन ध्यान करके अपने मन को निर्मल करें और अंदर जाने के लायक बनाएं। और अंदर जाने के लायक सुमरन ध्यान से निर्मल होके ही हो सकता है, और कोई दूसरा साधन नहीं। चाहे लाखों तीर्थों में स्नान कर लो या तो कितना भी उपवास रख लो, लेकिन मन साफ और निर्मल नहीं होता है जब तक कि हम भजन नहीं करते। तो इसीलिए कहते हैं कि लाखों करोड़ों साधन करके भी लोग हार गए, लेकिन मन निर्मल नहीं हुआ, वो बस में नहीं आया।
जब तक कि कामिल मुर्शिद पूरा गुरु नहीं मिलता, सुर शब्द का अभ्यास नहीं मिलता, हम भी सुर शब्द का अभ्यास नहीं करते तो मन के बारे में हमें समझ नहीं आती। हम मन को कोई और चीज़ समझते हैं, एक अक्स समझ लेते हैं, लेकिन नहीं, मन बहुत ऊंची चीज़ है और त्रिलोकी का मालिक है, ये ब्रह्म से आया है। और फिर साधन करके जब हम अंदर जाते हैं और जब ब्रह्म में पहुंचते हैं तो मन उसके ऊपर नहीं जा सकता, वो ब्रह्म में हमारा साथ छोड़ देता है कि वहीं से ही साथ पकड़ा था वहीं छोड़ देता है, और आत्मा उससे अलग हो जाती है और वहाँ से पार ब्रह्म जाके मानसरोवर स्नान करके निर्मल हो जाती है और वहाँ मन नहीं रहता है, वहाँ निर्मलता एकदम निर्मल ही निर्मल आत्मा ही है। लेकिन वहाँ भी थोड़ा चारा ने आत्मा के ऊपर आवरण होता है, जो सत्पुरुष का दर्शन करके निर्मल हो जाता है। तो इसीलिए इशारा देते हैं कि महात्मा मन कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, ये त्रिलोकी का मालिक है, इसको चाहे कितना तपस्या करो, कितना भी ये करो, लेकिन मन आपके बस में नहीं आता। विश्वामित्र ने साठ हजार बरस तपस्या किया, रिद्धियाँ सिद्धियाँ हासिल की, मन ने धोखा दिया। श्रृंगी ऋषि ने अट्ठासी हज-, अट्ठासी हजार बरस तपस्या किया, लेकिन मन ने उन्हें भी धोखा दिया। मन कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, मन त्रिलोकी का मालिक है। मन को बस में करने का साधन सदगुरु का बताया हुआ सुर शब्द अभ्यास। इसीलिए चाहिए कि चलते फिरते उठते बैठते सुमरन की आदत बनावें। सुमरन चाहे जिस हालत में भी करेंगे हमारा मन निर्मल होएगा और वो सब सुमरन हमारे लेखे में जमा होगा, हमारा समय सार्थक होगा। सुमरन के बगैर जो समय जाता है वो वृथा चला जाता है। इसीलिए चाहिए कि सुमरन की आदत डालें, चलते फिरते काम करते और खाते पीते सुमरन की आदत करें, तो इससे बहुत बड़ा फ़ायदा मिलता है। हम इसी शरीर में और जल्दी ही कुछ कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अगर सुमरन नहीं चलेगा तो हम कामयाबी ज़िंदगी में कभी हासिल नहीं कर सकते। तो इसीलिए चाहिए कि सुमरन जितना ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे उतना जल्दी कामयाबी हासिल होगी। सुमरन जितना स्लो चलेगा उतना लेट कामयाबी होगी। तो इसलिए मन को अंदर लाने के लिए, मन को निर्मल बनाने के लिए सुमरन और ध्यान की बड़ी ज़रूरत है। और जब मन सुमरन ध्यान करके निर्मल होता है और स्थिर होने लगता है तो हमारी रूह चढ़ाई करने लगती है। लेकिन मन जब तक स्थिर नहीं होगा, रूह चढ़ाई नहीं कर सकती। यही सबसे बड़ा एक दुश्मन है, आतंक है। तो इसीलिए चाहिए कि सुमरन ध्यान करके मन को निर्मल करें, नौ से दसवें में आवें और आके वो शब्द की लज्जत मन को मिल जाए, मन बस में आ जाता है। क्योंकि मन लज्जत का आशिक है, इसको जहाँ आनंद मिले मन भाग जाता है, उससे अच्छी से अच्छी चीज़ मिले मन जाके उसमें समाता है। तो कहते हैं सबसे अच्छी से अच्छी चीज़ क्या है, सबसे अच्छा से अच्छा सुख किस में है, वो शब्द में है। वो शब्द प्रकट हो जाए तो मन को जब शब्द का लज्जत मिलता है तो दुनिया की लज्जत को लात मार देता है और मन जाके शब्द में समा जाता है, शब्द को छोड़ के दुनिया में नहीं आता। तो जहाँ मन नहीं वहाँ आशा और तृष्णा नहीं, तब जाके हम इस मन के दायरे से छुटकारा पाते हैं, जीते जी शरीर में रह के भी। और मन हमारा कुछ नहीं बिगाड़ता है। वो जो मन दुश्मन था वो मित्र बन जाता है, हर जगह हमारी मदद करता है, भजन सुमरन में भी मदद करता है, बाहरी कामों में भी वो मन मदद करता है। लेकिन जब तक शब्द की लज्जत नहीं मिलती, ये मन हमें धोखा देता है, भक्ति से दूर करने की कोशिश करता है और हमें भटकाता है और नरकों में ले जाने का साधन बन जाता है। तो इसीलिए चाहिए कि जो गुरु का दिया हुआ सुमरन ध्यान तरीका है उस पे अमल करें, सुमरन ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करें। हम जितना ज़्यादा सुमरन करेंगे उतना ही जल्दी कामयाबी हासिल होगी, जितना स्लो सुमरन चलेगा उतना लेट कामयाबी होगी। राधा।